हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम चाशनी वाली बाज़ार जैसी गुजिया बनाएँगे। इसके लिए दो कप मैदा ले लेंगे और इसमें एक छोटी कटोरी घी डाल देंगे। लगभग ये चार चम्मच है। अब हाथ से अच्छे से मिला लेंगे और देखेंगे कि मुट्ठी बंध रही है कि नहीं। मुट्ठी बंध रही है तो फिर ये हमारा रेडी हो चुका है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको गूँथ लेंगे और बिल्कुल सख्त आटा लगाएँगे। आटा हमारा तैयार हो चुका है। अब इसे हम ढक कर रख देंगे सेट होने के लिए। आटा जब तक सेट हो रहा है तब तक हम चाशनी बना लेंगे। यहाँ मैंने आधा के जी चीनी लिया है, उसमें एक गिलास पानी डाल के इसको गर्म करेंगे और पकाएँगे। और कलछी की मदद से इसको चला देंगे, नहीं तो नीचे लग जाएगा। देखिए चाशनी बन गई है। अब इसे चेक कर लेंगे हमारी चाशनी रेडी है कि नहीं। थोड़ा सा निकाल लेंगे और उसको हाथ से देखेंगे, अगर चिपचिपी लग रही है हमारी चाशनी तो समझ लीजिए बन गई है। चाशनी हमारी बन के तैयार हो गई है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। यहाँ मैंने खोया लिया है और उसमें थोड़े ड्राई फ्रूट डाले हैं। आपके पास जो हो आप डाल सकते हैं। और सारा एक में मिला लेंगे। खोए में मैंने चीनी पहले ही डाल दिया था थोड़ा, इसलिए अभी नहीं डाल रहे हैं। अब इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे ताकि भरने में आसानी रहे। अब रोटी जितना लोई लेके इसको रोटी की तरह बेल लेंगे। अब ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना, ना ज़्यादा पतला बेलना है। अब इसमें थोड़ा सा खोया भरेंगे, थोड़ा ही भरेंगे नहीं तो गुजिया फट जाएँगी, फूलेंगी ना तेल में जाके, इसलिए फट जाएँगी। और थोड़ा सा साइड में पानी लगा देंगे और उस किनारे को इसे चिपका देंगे। इसमें पानी नहीं लगाएँगे तो ये खुल जाएँगी। अब दबा देंगे अच्छे से, किनारों को बिल्कुल पतला कर लेंगे और इसमें डिज़ाइन दे देंगे इस तरह से। गुजिया बन के हमारी तैयार हो चुकी है। ऐसे ही सारी गुजिया बना लेंगे। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल मीडियम गरम हो जाए तो इसमें गुजिया डाल देंगे और गुजिया ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा ही डालेंगे, नहीं तो फूल जाएँगी, अच्छे से पक नहीं पाएँगी। और एकदम धीमी आंच पे इसको पकाएंगे।
अब गुजिया को पलट लेंगे, दूसरी साइड से भी पका लेंगे। गुजिया को सुनहरा होने तक पकने देंगे। और ध्यान रखने वाली बात यह है कि गुजिया को बिल्कुल धीमी आंच पे पकाना है। इसे लगभग पंद्रह मिनट लग जाएंगे पकने में। अगर आंच तेज़ कर देंगे तो गुजिया कच्ची रह जाएंगी और खस्ता नहीं बनेंगी। गुजिया हमारी पक चुकी है। देखिए कलर भी बहुत अच्छा आ गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे और तुरंत चाशनी में डाल देंगे। देखिए लग रही है ना बिल्कुल बाज़ार वाली गुजिया। अब हम इसे तोड़ कर दिखा देते हैं आपको। देखिए कितना खस्ता बनी है और ये चाशनी भी पी चुकी हैं। होली का त्यौहार है, आप भी अपने घर पे बनाइए और ख़ुद खाइए और मेहमानों को भी खिलाइए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you, bye.